हेलो डियर स्टूडेंट, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं Semester 4 जिसका सेशन 2022 से 26 होने वाला है, उसके VAC पेपर के सिलेबस के बारे में कि आखिर Semester 4 में हम लोग को VAC पेपर में क्या पढ़ना है, Semester 4 के VAC पेपर में हम लोग को क्या पढ़ना है उसके सिलेबस के बारे में जानने वाले हैं, क्यों-, क्योंकि स्टूडेंटों के मन में ना कंफ्यूजन चल रहा है, ठीक है, विद्यार्थियों के मन में कंफ्यूजन चल रहा है, ठीक है। तो आखिर वो कंफ्यूजन को दूर करना जो है हम लोगों का काम है, मेरा काम है, है ना। तो आखिर वो कंफ्यूजन है क्या आपका? तो कंफ्यूजन आपका है कि VAC पेपर में हम लोग को पढ़ना क्या है, ठीक है। तो देखिए अगर हम लोग बात करते हैं VAC पेपर का, तो VAC पेपर के बारे में यहाँ पे बताया गया है, यहाँ पे आपको सब्जेक्ट का लिस्ट दिया गया, ठीक है। मीन्स पहला सब्जेक्ट जो है हम लोग को पढ़ना था अंडरस्टैंडिंग इंडिया, क्या अंडरस्टैंडिंग इंडिया, लेकिन ये जो है सेमेस्टर 1 में पढ़ना था। कब पढ़ना था? सेमेस्टर 1 में, ठीक है। मीन्स अंडरस्टैंडिंग इंडिया जो है सेमेस्टर 1 में पढ़ लिया गया, ठीक है। अब बात यहाँ पे आता है दूसरा, दूसरा आपका है health and wellness yoga education, क्या है? Health and wellness yoga education, ठीक है। तो ये भी जो है दोस्तों, ये भी VAC पेपर जो है वो सेमेस्टर 1 में पढ़ लिया गया, ठीक है। मीन्स आप लोगों के पीछे जिनका एग्जामिनेशन हुआ था, पहले जिनका एग्जामिनेशन हुआ था सेमेस्टर 1 का, उन विद्यार्थियों ने ये चीज़ पढ़ लिया, ठीक है। तो ये चीज़ अगर पढ़ लिया तो आप लोगों को ये चीज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। फिर देखिए तीसरा जो आता है वो तीसरा आपका है कम्युनिटी इंगेजमेंट सर्विसेज, ठीक है। ये भी आपका सेमेस्टर 1 में पढ़ लिया गया, मीन्स VAC पेपर में पढ़ लिया गया, ठीक है। अब जब पढ़ लिया गया, फिर चौथा में ग्लोबल सिटीजनशिप एजुकेशन के बारे में भी पढ़ लिया गया, कब? सेमेस्टर 1 में, है ना। अब बात यहाँ पे आता है कि मान लीजिए इतना सारा चीज़ अगर सेमेस्टर 1 में पढ़ लिया गया तो फिर Semester 4 में हम लोग को पढ़ना क्या है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पांचवा भी जो है लिखा हुआ इन्वायरमेंटल स्टडीज़, क्या लिखा हुआ? इन्वायरमेंटल स्टडीज़, और यहाँ पे लिखा हुआ Semester 4, मीन्स Semester 4 में जो है हम लोग को पढ़ना क्या है, इन्वायरमेंटल स्टडीज़ पढ़ना है, क्या इन्वायरमेंटल स्टडीज़ पढ़ना है। और वो जितने भी पेपर थे, चाहे वो ग्लोबल सिटीजनशिप हो, है ना, अंडरस्टैंडिंग इंडिया हो, जो भी है, वो सारे के सारे सेमेस्टर 1 में पढ़ना था। कब? सेमेस्टर 1 में पढ़ना था। और Semester 4 में आपको एक ही पेपर पढ़ना है, क्या? इन्वायरमेंटल स्टडीज़, क्या पढ़ना है? इन्वायरमेंटल स्टडीज़ पढ़ना है, ठीक है। जो टोटल मार्क्स आपका कितना रहेगा? 15 का रहेगा, कितना? 15 का रहेगा, और पास मार्क आपका 20 का होगा, ठीक है। अब इसमें से क्या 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 पढ़ना है आपको, तो देख लीजिए दिया हुआ है। पहला आपको पढ़ना है introduction to Jharkhand environment and biodiversity, ठीक है। मीन्स झारखंड के बारे में पढ़ना है और झारखंड के संरचना के बारे में पढ़ना है कि झारखंड का संरचना कैसा है, ठीक है। उसके बारे में यहाँ पे सब चीज़ों के बारे में बताया गया डिटेल से। फिर दूसरा लिखा हुआ है कि environmental degradation and its impact of Jharkhand, ठीक है। मीन्स झारखंड का पर्यावरण कैसा है उसके बारे में बताना है, ठीक है।
फिर तीसरा है introduction to environmental degradation, climate change and pollution, बोलना है ना कि हमारे पर्यावरण के बारे में बताना है, ठीक है, हमारा जलवायु परिवर्तन के बारे में बताना, पर्यावरण प्रदूषण के बारे में बताना, ये सब चीज़ के बारे में पढ़ना है। फिर चौथा पढ़ना है साइंस ऑफ क्लाइमेट चेंज, ठीक है, कि जलवायु परिवर्तन होता है उस उसमें क्या विज्ञान है उसके बारे में बताना है। फिर है कि types of pollution and their consequence in Jharkhand, Jharkhand में किस प्रकार का पॉल्यूशन है, है ना, और कैसे कैसे पॉल्यूशन यहाँ पे हुआ उसके बारे में बताना है। फिर आगे है research and monitoring of biological resources, ये जो है हम लोगों को पढ़ना है और इसका हिंदी करके जो है मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, और हिंदी करके मैं आपको दिखा देता हूँ। और इसका PDF जो हूँ मैं Teligram ग्रुप में अभी भेज दे रहा हूँ और WhatsApp Group में भेज दे रहा हूँ, वहाँ जाकर के आप लोग दोनों को देख सकते हो, ठीक है। तो इस रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन होगा दोस्तों तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।